नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS, मैं हूं सुरेश शास्त्री। खासतौर पे जैसा कि आप लोग देखते हैं कि हमेशा ग्रह राशियों को लेकर के राशि परिवर्तन या ग्रह का कोई मतलब किसी प्रकार से कोई परिवर्तन होता है तो उसके बारे में हम बात करते हैं, मेष से लेकर के और मीन राशि तक के बारे में, और उसके बाद क्या ऐसा निवारण करें कि जिससे आपके जीवन में आने वाली संकटें दूर हो जाएं। मतलब आपका मार्ग जो है वो एक ऐसा मतलब प्रशस्त हो कि जिसमें बहुत ज़्यादा मतलब दिक्कतें ना आएं। इस तरीके की चीज़ें हम आपको हमेशा अपने जो है प्रोग्राम के माध्यम से बताते रहते हैं। जैसा कि अभी आप लोगों ने देखा कि 29 तारीख को 29 अप्रैल से जो है शनि भी बदल गया है। अभी जो बड़े ग्रहों को बदलना था ये सब ग्रह बदल गए, लेकिन शनि बदला है मात्र दो से ढाई महीने के बीच का। इसके बाद में वो फिर दोबारा जो है वक्री होकर के और वो फिर मकर के घर में आएगा। अभी जो प्रेजेंट स्थिति चल रही है वो खास तौर पे अगर देखा जाए तो सिंह राशि वालों के लिए, आ, थोड़ा सा जो है धनु राशि वालों के लिए, इसके बाद में मीन राशि वालों के लिए, इन सब राशि वालों के लिए बहुत अच्छा नहीं चल रहा है। क्यों नहीं चल रहा है? क्योंकि इनके राशियों में थोड़ी सी इनको दिक्कतें पैदा करेगा, यानी इनके चीज इनके मस्तिष्क में निगेटिव चीज़ें पैदा करेगा। इसके बाद में जो है थोड़ा सा इनको जो है गुमराह करेगा और ये सब चीज़ें उनको पैदा करके रखेगा। तो जैसा कि अभी हम बात करने वाले हैं राशि के बारे में, तो हम आपको बताएं, सबसे पहले हम शुरू करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वाले जातकों को आज कारोबार में लाभ होने वाला है। आज के दिन आपकी सेहत भी बेहतरीन रहने वाली है। साथ ही आज आप पर काम का काफी प्रभाव रहेगा। आज जीवन साथी से जुड़ी कोई बात आपको परेशान कर सकती है। क्या उपाय करें जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन बजरंग बाण का पाठ करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग जामुनी है और शुभ अंक दो है। बात करते हैं अब हम वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के जातक आज के दिन काफी प्रसन्न रहेंगे। आज इनकी सेहत भी अच्छी रहने वाली है। आज काम में भी आपका खूब मन लगेगा। साथ ही आज काम के सिलसिले में आप कहीं बाहर भी जा सकते हैं। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन भगवान गणेश की पूजा करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग गुलाबी है और शुभ अंक पांच है। बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि के जातक आज किसी दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं। सेहत को लेकर भी आपको थोड़ी सावधानी बरतने की जरूरत है। आज किसी दोस्त की मदद से आपके रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। उपाय क्या करना है जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन भगवान शिव की पूजा करने और शिवलिंग पर दूध चढ़ाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग हरा है और शुभ अंक आठ है। बात करते हैं हम कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि वाले जातक आज काम और पैसे को लेकर भाग दौड़ करेंगे।
आज आपको सेहत पर ध्यान देने की जरूरत है। आज के दिन किसी भी तरह के विवाद में पड़ने से बचें। आज आपकी मुलाकात किसी पुराने दोस्त से भी हो सकती है। क्या उपाय करें जिससे दिन अच्छा जाए? आज के दिन गाय को हरा चारा खिलाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग नीला है और शुभ अंक नौ है। बात करते हैं सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि के जातक को कोई बड़ा धन लाभ होने वाला है। आज आपकी सेहत भी काफी अच्छी रहने वाली है। आज आपके प्रेम संबंधों में भी मधुरता आएगी। आज वाहन चलाने से परहेज करें। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन सूर्य को अर्घ देने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग लाल है और शुभ अंक पाँच है। बात करते हैं अब हम कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि के जातक आज अधिक खर्च करने से बचें। आज के दिन आपको नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। आज आपकी सेहत भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आज आपको वाहन सुख भी मिलने वाला है। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन हनुमान मंदिर में केले चढ़ाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका पीला है और शुभ अंक दो है। बात करते हैं अब हम तुला राशि के बारे में। तुला राशि के जातकों को आज राजनीति के क्षेत्र में काफी लाभ मिलने वाला है। आज सेहत से जुड़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। आज घर में खुशहाली का माहौल भी बना रहेगा। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन लाल मसूर का दान करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग केसरी है और शुभ अंक आठ है। बात करते हैं वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति आज काफी अच्छी रहने वाली है। आज के दिन अपने पिता की सेहत का ध्यान रखें। आज के दिन पार्टनर के साथ किसी भी तरह का विवाद करने से बचें। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग सफेद है और शुभ अंक छह है। बात करते हैं अब हम धनु राशि के बारे में। धनु राशि के जातकों को आज आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। आज इनकी सेहत भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। आज कारोबार में भी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन सफ़ेद मोती धारण करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग पीला है और शुभ अंक नौ है।
बात करते हैं अब हम मकर राशि के बारे में। मकर राशि के जातकों की सेहत आज खराब हो सकती है। आज विद्या ग्रहण कर रहे लोगों के लिए दिन काफी अच्छा रहने वाला है। आज किसी भी तरह के विवाद से बचें, अन्यथा बड़ा नुकसान हो सकता है। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग लाल है और शुभ अंक एक है। बात करते हैं अब हम कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के जातकों को आज व्यापार में लाभ मिलेगा। आज कोई महिला मित्र आपकी समस्या का हल निकाल सकती हैं। आज के दिन यात्रा पर जाने से पहले लाभ मिलेगा। आज अपनी सेहत का भी ध्यान रखें। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन किसी मंदिर में अनार का पेड़ लगाने से आपको लाभ होगा। शुभ रंग बैगनी है और शुभ अंक सात है। बात करते हैं अब हम मीन राशि के बारे में। मीन राशि के जातकों की आर्थिक स्थिति आज अच्छी रहने वाली है, लेकिन आज किसी दुर्घटना का भी शिकार हो सकते हैं। आज के दिन ऑफिस में काम का प्रेशर भी काफी ज्यादा रहने वाला है। आज जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता बढ़ेगी। क्या करें उपाय जिससे दिन जाए बढ़िया? आज के दिन किसी कन्या को भेंट देने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग हरा है और शुभ अंक चार है। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के बारे में कि क्या करें उपाय जिससे दिन जाए आपका बहुत बढ़िया। हमने आपको बताया, आप लोगों को ये छोटे-छोटे से जो उपाय हैं ये अपने जीवन में करते रहना चाहिए और जीवन का आनंद लेना चाहिए, क्योंकि ज्योतिष में कहा गया है कि जीवन एक समस्या है। जब तक आप जिएंगे तब तक आपके साथ समस्या ही है और मरने के बाद हर समस्या का समाधान है, उसके बाद कोई समस्या नहीं है। तो इस तरीके से जीवन को एक समस्या मान करके और आप लोग जीते जाएं। हर छोटी-छोटी, बहुत छोटी-छोटी सी चीजें जीवन में आती रहती हैं। हंसी खुशी और धर्म कर्म करते हुए आपको जीवन का एक-एक दिन बड़े अच्छे से बिताना है, एंजॉय करके, करके बिताना है। ऐसा नहीं है कि रो करके दिन बिताना है। आपके जो नसीब में लिखा है वो होना ही होना है, उसे कोई टाल नहीं सकता है। तो हम किसी भी चीज़ को रो करके क्यों बिताएं, हम उसे हंस करके क्यों ना बिताएं। तो इसलिए हमेशा आप अपने मन और मस्तिष्क में हमेशा जो है पॉजिटिव चीज़ें रखें, निगेटिव चीज़ें अपने अंदर आने ही ना दें। हमेशा दूसरों का कल्याण करें, दूसरों का उपाय, दूसरों का उपकार करें। जब दूसरों पे आप उपकार करेंगे तो आपका कार्य स्वयं भगवान करेंगे, फिर आपको किसी बारे में सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए आप अच्छे कर्म करते रहिए, जीवन का आनंद लेते रहिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। जैसा कि आपने देखा कि TNP NEWS के माध्यम से हमेशा हम आपको अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, आपके ग्रह के बारे में बताते हैं, आपके निवारण के बारे में बताते हैं। ऐसे हम आगे भी आपको बताते रहेंगे। आप हमारे चैनल को देखते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, अपने मित्रों के पास भी भेजते रहिए। आप हमको दें इजाज़त, फिर हम मिलेंगे कल आपको एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, नमस्कार, अपना ध्यान रखें।